हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 21 अगस्त 2024 और 21 अगस्त 2024 से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, किसी कारणवश मैम आज की क्लास आपकी नहीं ले पाई है, तो आज की क्लास मैं यानी कि आकांक्षा आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के, और उससे पहले हम कर लेते हैं लास्ट क्लास का रिविज़न। तो देखिए, लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था कि पेरिस पैरा ओलंपिक 2024 के लिए चौरासी खिलाड़ियों के साथ भारत का सबसे बड़ा दल अभी तक का भेजा जा रहा है कहाँ पर, पेरिस पैरा ओलंपिक में। फिर हमने डिस्कस किया था कि पेरिस पैरा ओलंपिक 2024 के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक तो ये होंगे सुमित अंतल और साथ ही में भाग्यश्री जाधव। फिर है कि किस अफ्रीकी देश के स्वास्थ्य मंत्री ने हैजा के प्रकोप की घोषणा कर दी है, तो ये की है सूडान देश के स्वास्थ्य मंत्री ने। फिर एक कर्नाटक राज्य के राज्यपाल ने कर्नाटक के मुख्यमंत्री के खिलाफ मुकदमा चलाने की मंजूरी यहाँ पर दे दी है, ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। और राजेश कुमार पाल की अगर हम बात करें तो रिसेंटली वो बने हैं कौन, नए रक्षा सचिव। फिर है आईसीजे के महानिदेशक का निधन हो गया, इनका नाम क्या था, तो इनका नाम था राकेश पाल, ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। और फिर आपको ध्यान रखना है कि दृष्टिबाधित लोगों के लिए ब्रेल डेबिट कार्ड को लॉन्च करा है किसने, पीएनबी बैंक ने। फिर है कि किस राज्य सरकार ने मंदिरों, मठों और ट्रस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन को अनिवार्य किया है, तो ये क्या है, बिहार सरकार ने। और उसके बाद हमने डिस्कस किया कि विश्व फोटोग्राफी दिवस की बात करें तो ये कब मनाया जाता है, तो ये मनता है 19 अगस्त को। फिर हाल ही में अफ्रीका के बाहर एमपॉक्स के पहले मामले की पुष्टि ये कहाँ पर हुई है, तो ध्यान रखना ये कहाँ पर हुई है, तो ये हुई है आपकी स्वीडन में। तो ये सभी था आपका लास्ट क्लास का रिवीजन। अब हम कर लेते हैं आज की क्लास की शुरुआत। तो देखिए, आज की क्लास का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि हर साल सद्भावना दिवस किसकी जयंती पर मनाया जाता है। तो देखिए, सद्भावना दिवस की बात करें तो किसकी जयंती पर हम हर साल सद्भावना दिवस को मनाते हैं, तो ध्यान रखना इसका सही आंसर है Rajiv Gandhi, that is option A. तो राजीव गांधी जी की जयंती पर हम हर साल मनाते हैं सद्भावना दिवस। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपको इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए, सद्भावना दिवस जिसे हम हर साल 20 अगस्त को मनाते हैं, इसको हम सद्भाव दिवस के नाम से भी जानते हैं। और भारत के सभी नागरिकों के बीच में शांति, सद्भाव और सद्भावना को बढ़ावा देने के लिए इस दिन को यहाँ पर मनाया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है सद्भावना दिवस किससे संबंधित है, तो ये संबंधित है किससे, राजीव गांधी जी से। तो ऑप्शन जो ए था वो इसमें आपको इसमें ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें राजीव गांधी के जन्म दिवस की, तो ये था कब, ट्वेंटी अगस्त 1944 को, यानी कि 20 अगस्त 1944 में इनका बर्थ हुआ था यहाँ पर मुंबई महाराष्ट्र में। और अगर हम बात करें किस चीज़ की, मृत्यु कब हुई थी, तो इनकी मृत्यु ये हुई थी 21 मई 1991 में। तो ये भी आपको उसमें ध्यान रखना है, ठीक है।
और अगर हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए आप अटल बिहारी वाजपेयी जी को रिलेट कर सकते हैं किस चीज़ से, तो हम सभी जानते हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी जी की जो जन्म तिथि है वो क्या है, 25 दिसंबर। और इसी दिन हम क्या मनाते हैं, तो इसी दिन हम मनाते हैं सुशासन दिवस यानी कि गुड गवर्नेंस डे। तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर बारी आती है महात्मा गांधी की, तो इनका बर्थ होता है 2 अक्टूबर को और इसी दिन हम इसी दिन हम क्या मनाते हैं, अहिंसा दिवस के रूप में हम इस दिन को मनाते हैं। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर अगर हम बात करें किस चीज़ की, वल्लभ भाई पटेल जी की, तो वल्लभ भाई पटेल जी का जो जन्म दिवस है वो हम मनाते हैं इकतीस अक्टूबर को। और इस दिन हम क्या सेलिब्रेट करते हैं, तो यूनिटी डे यानी कि राष्ट्रीय एकता दिवस की बात करें तो ये हम कब मनाते हैं, ये हम मनाते हैं कब, इकतीस अक्टूबर को वल्लभ भाई पटेल जी के उपलक्ष्य में। तो ध्यान रहेगा, राजीव गांधी से आपको रिलेट करना सद्भावना दिवस, अटल बिहारी वाजपेयी जी से रिलेट करना है आपको सुशासन दिवस। वही बात करें महात्मा गांधी जी से तो अहिंसा दिवस को आप रिलेट कर सकते हैं। और वल्लभ भाई पटेल जी से बात करें तो किसको आप रिलेट कर सकते हैं, राष्ट्रीय एकता दिवस को। तो ये आपको उसमें ध्यान रखना है। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और सेकंड क्वेश्चन है हमारा आज का कि केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने कहाँ पर सत्रहवीं दिव्य केला कला मेले का उद्घाटन यहाँ पर किया है। तो देखिए बात करें किस चीज़ की, सत्रहवें दिव्य कला मेला की, तो इसका उद्घाटन किसने किया है, तो ये क्या है केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने। कहाँ पर किया है ये आपसे पूछा गया, तो ध्यान रखना ये हुआ है छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर में। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपको इसमें ध्यान रखना है। तो देख सकते हैं दिव्य कला मेला कहाँ पर हुआ है, तो ये छत्तीसगढ़ रायपुर में ये हुआ है। और उद्घाटन किसने किया, तो इसका उद्घाटन किया है किसने, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने। तो देखिए भारत सरकार ने सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने 17 अगस्त 2024 को छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में सत्रहवें दिव्य कला मेले का उद्घाटन किया है। और इस अवसर पर छत्तीसगढ़ के जो मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय वो भी उपस्थित थे। और दिव्य कला मेला की अगर हम बात करें तो 2022 में विकलांग यानी कि जो दिव्यांग लोग होते हैं उन कलाकारों को उनके उत्पादों तक बाजार पहुंच प्रदान करके आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए इसकी शुरुआत यहाँ पर की गई थी। और इसका उद्देश्य है कौशल को विकसित करना, मतलब जो उनके स्किल है उसको डेवलप करना, यही बेसिकली इसका उद्देश्य यहाँ पर बन जाता है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, विश्व मानवीय दिवस प्रतिवर्ष हम कब मनाते हैं? तो देखिए अगर हम बात करें किस चीज़ की, विश्व मानवीय दिवस यानी कि वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे की, तो ये हम कब मनाते हैं, तो ध्यान रखना ये मनता है हर साल 19 अगस्त को। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपको उसमें ध्यान रखना है। अब इसकी शुरुआत कैसे हुई थी, तो देखिए बात है ये साल 2003 की, जब बगदाद में संयुक्त राष्ट्र के हेडक्वार्टर पर आतंकवादी हमले हमले में करीब 22 लोग की जो है यहाँ पर जान चली गई थी और इनमें एक समाज सेवक सर्गियो वेरा डी मेलो भी शामिल थे, जिन्होंने असमय मौत के गाल के समय सभी लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित की थी। और संयुक्त राष्ट्र ने सन 2008 में 19 अगस्त को विश्व मानवता दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया था और इसी के बाद से हर साल 19 अगस्त को हम क्या मनाते हैं? हम मनाते हैं विश्व मानवता दिवस। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। अब 19 अगस्त से आपको ध्यान रखना है क्या? विश्व मानवीय दिवस या फिर मानवता दिवस, आप इसमें ध्यान रखिएगा। 15 अगस्त को आप सभी जानते हैं हम मनाते हैं अपने स्वतंत्रता दिवस और इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम थी विकसित भारत, ठीक है। सात अगस्त की अगर हम बात करें किस चीज़ की, सात अगस्त को हम मनाते हैं जेवलिन थ्रो, यानी कि राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस के रूप में हम इसको जानते हैं, या फिर आप कहें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के नाम से भी हम इसको जानते हैं, ठीक है। और बारह अगस्त की बात करें तो हाथी दिवस के रूप में हम इसको मनाते हैं, तो ध्यान रखना बारह अगस्त से आपको हाथी दिवस रिलेट करना है, सात अगस्त से आप राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, साथ ही में जेवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक, राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस के रूप में भी हम मनाते हैं। पंद्रह अगस्त को हम स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, जिस बार इस बार की थीम इसकी क्या थी? विकसित भारत। और उन्नीस अगस्त को हम मनाते हैं क्या? विश्व मानवीय दिवस, और साथ ही में हम वर्ल्ड फोटोग्राफी डे भी उन्नीस अगस्त को ही मनाते हैं, तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। डिटेल में आपको बता चुकी हूँ, बगदाद से इसकी शुरुआत हुई थी और 2008 में 19 अगस्त को मानवता दिवस के रूप में हमने मनाया था और उसके के बाद हर साल हम 19 अगस्त को विश्व मानवता दिवस के रूप में हम मनाते हैं। कुछ अगर हम अदर इंपॉर्टेंट डेज़ की बात करें अगस्त में, तो देखिए एक अगस्त को हम मनाते हैं राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस, एक अगस्त को ही हम मनाते हैं विश्वव्यापी वेब दिवस। और इसके अलावा बात करें किस चीज़ की, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब की यहाँ पर बात हो रही है। राष्ट्रीय तरबूज दिवस की बात करें तो तीन अगस्त को हम यहाँ पर मनाते हैं। फ्रेंडशिप डे की अगर हम बात करें तो कब मनाते हैं, तो ये हम मनाते हैं चार अगस्त को। हिरोशिमा डे की बात करें तो ये मनता है छः अगस्त को। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस की अगर हम बात करें तो ये मनता है कब, ये बनता है आपका सात अगस्त को। वहीं बात करें किस चीज़ की, राष्ट्रीय पुस्तक प्रेमी दिवस की, तो ये मनाते हैं हम नौ अगस्त को। नौ अगस्त को हम नागासाकी दिवस के रूप में भी जानते हैं। और इसके अलावा बात करें किस चीज़ की, विश्व हाथी दिवस की, तो ये हम मनाते हैं बारह अगस्त को। तो ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट डेज जो कि आपके किस चीज़ के हैं, ये हैं आपके अगस्त महीने के। तो सभी आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेज ये यहाँ पे बन जाते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत और किस देश के बीच में संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास मित्र शक्ति का आयोजन ये किया जा रहा है? तो देखिए अगर हम बात करें किस चीज़ की, मित्र शक्ति दिवस की, ओ सॉरी मित्र शक्ति अभ्यास की, तो ये भारत और श्रीलंका के बीच में हम मनाते हैं। तो ऑप्शन ए आपको उसमें ध्यान रखना है। हालांकि इससे पहले भी ये न्यूज़ में था क्योंकि तब इसकी शुरुआत हुई थी, और आपको ध्यान रखना है कि ये कब से कब तक मनाया जा रहा है। तो ये मनाया जा रहा है आपका बारह से लेकर पच्चीस अगस्त के बीच में, ठीक है। और इसका दसवां संस्करण है, ठीक है। कहाँ पर हो रहा है, तो श्रीलंका के मंदुरे ओया में आर्मी ट्रेनिंग स्कूल में इसकी शुरुआत यहाँ पर की गई है। आ, किस चीज़ की, मित्र शक्ति अभ्यास की, और दो हज़ार बारह में इसकी शुरुआत यहाँ पर हुई थी, ये भी आपको उसमें ध्यान रखना है।
कुछ अगर हम अदर इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज को डिस्कस करें तो देखिए श्रीलंका से हम एक तो मित्र शक्ति आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और इसके अलावा आपको स्लाइनेक्स यहाँ पर ध्यान रखना है, श्रीलंका इंडिया एक्सरसाइज, ठीक है। तो स्लाइनेक्स में आप याद रख सकते हैं। बांग्लादेश से आप रिलेट कर सकते हैं किस चीज़ को, संप्रीति को। तो संप्रीति आपकी कहाँ पर है, तो ये है आपकी बांग्लादेश में। इसके अलावा बात करें नेपाल की, आ, तो नेपाल से आप रिलेट कर सकते हैं किस चीज़ को, सूर्य किरण को, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये एक्सरसाइज भी। और मंगोलिया की बात करें तो मंगोलिया से आप रिलेट कर सकते हैं किस चीज़ को, नोमेडिक एलिफेंट को। ये अभी रिसेंटली जुलाई में आई थिंक न्यूज़ में था, तो ध्यान रखेंगे नोमेडिक एलिफेंट ये किस चीज़ से, इंडिया और मंगोलिया। सूर्य किरण की बात करें तो इंडिया और नेपाल। संप्रीति एक्सरसाइज की बात करें तो इंडिया और बांग्लादेश, और मित्र शक्ति स्लाइनेक्स की बात करें तो इंडिया और श्रीलंका से आप इसको याद रख सकते हैं। अब बात आई है श्रीलंका की, तो इसको हम देखते हैं। तो राजधानी है इसकी कोलंबो श्री जयवर्धनापुरा कोटा, मुद्रा है इसकी श्रीलंकाई रुपया, राष्ट्रपति है रनिल विक्रमसिंघे और प्रधानमंत्री है दिनेश गुणवर्धने। और यहाँ पर हमने एक्सरसाइज को मेंशन कर दिया है मित्र शक्ति साथ ही में स्लाइनेक्स। और इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो स्ट्रेट है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है, ये है आपका पाक स्ट्रेट, ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर है हाल ही में कौन डी ट्वेंटी थ्री एक्सपो में सबसे युवा डिज्नी लीजेंड यहाँ पर बनी है? तो डी ट्वेंटी थ्री एक्सपो में सबसे युवा डिज्नी लीजेंड ये बनी है कौन? ये बनी है Miley Cyrus, that is option number जो डी है वो आपस में ध्यान रखिएगा। आप इमेज में देख सकते हैं ये है माइली साइरस जो कि बनी है डी ट्वेंटी थ्री एक्सपो में सबसे युवा डिज्नी लीजेंड। अब देखिए अमेरिकी सिंगर और अभिनेत्री है माइली साइरस को अभी रिसेंटली रविवार को ही एनाहिम में आयोजित डी ट्वेंटी थ्री एक्सपो में सबसे कम उम्र की डिज्नी लीजेंड के रूप में यहाँ पर सम्मानित किया है। और ये सम्मान बेसिकली उन लोगों को दिया जाता है जो कि जिन्होंने अपना जो है गहरा प्रभाव छोड़ा हो किस चीज़ पर, डिज्नी। आप सभी जानते हो डिज्नी लैंड, डिज्नी वर्ल्ड, ये आपने सुना होगा ज़रूर। तो उसी में जिसने काफ़ी गहरा प्रभाव, काफ़ी योगदान दिया, तो उसी को ये अवार्ड दिया जाता है। और सबसे कम उम्र में डिज्नी लीजेंड यहाँ पर बन गई है कौन? ये बनी है अभिनेत्री माइली साइरस। अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए रोशनी नादार आपने न्यूज़ में सुना होगा, एच सी एल के चेयरपर्सन है और ये रिसेंटली मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सन की कैटेगरी में भी शामिल हुई थी इंडिया की तरफ से, और साथ ही मैंने फ्रांस के हाईएस्ट ऑर्डर से भी सम्मानित किया गया था। ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। क्लाउडिया शिनबाम की बात करें तो देखिए रिसेंटली जो मैक्सिको है उसके इतिहास में, उसके 200 साल के इतिहास में पहली ये राष्ट्रपति वहाँ के बनने जा रही हैं, अक्टूबर में शपथ लेंगी, तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। इसके अलावा बात करें किस चीज़ की, पेंट पेंटोक टारन शिनावात्रा की, तो ये बेसिकली अभी थाईलैंड की सबसे कम उम्र की यहाँ पे बनी है राष्ट्रपति।
सॉरी थाईलैंड की बनी है प्राइम मिनिस्टर, हाँ ठीक है। तो थाईलैंड की प्राइम मिनिस्टर बनी है सबसे कम उम्र की कौन है? शिनावात्रा। और मैक्सिको की राष्ट्रपति बात करें कौन बनी है? तो क्लाउडिया शियनबाम बनी है। रोशनी नदार से आप याद रख सकते हैं एचसीएल के चेयरपर्सन जो कि फ्रांस की हाईएस्ट ऑर्डर से भी सम्मानित हुई थी। और माइली साइरस की बात करें तो रिसेंटली अभी डिज्नी लीजेंड बनी है सबसे युवा, तो ये आपको उसमें ध्यान रखना है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत और किस देश ने एक हज़ार सिविल सेवा अधिकारियों के प्रशिक्षण में के लिए समझौता यहाँ पर किया है? तो ध्यान रखना ये किसने किया है, तो ये किया है अभी रिसेंटली मालदीव ने। तो आप सभी को मालूम है कि जो हमारे देश के फॉरेन मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, वो मालदीव की यात्रा पर गए थे, तो उसी दौरान उन्होंने एक हज़ार सिविल सेवा अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर यहाँ पर किए हैं। तो ऑप्शन बी आपको उसमें ध्यान रखना है। तो देखिए भारत और मालदीव ने 2024 से 2029 के बीच में 1000 मालदीव सिविल सेवा अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं और ये समझौता ज्ञापन राष्ट्रीय सुशासन केंद्र और मालदीव सिविल, सिविल सेवा आयोग के बीच में किया गया है। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए जापान के टोक्यो से आप रिलेट कर सकते हैं किस चीज़ को, कि यहाँ पर अभी जयशंकर जी गए थे और उन्होंने क्वाड फॉरेन मीटिंग में यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, ये आपस में ध्यान रखिएगा। चाइना से आप याद रख सकते हैं कि चाइना के शंघाई कॉपरेशन एससीओ मतलब यहाँ पर मीटिंग हुई थी। और इसके अलावा बात करें, सॉरी कजाकिस्तान में ये हुई थी, ठीक है, एससीओ की मीटिंग जो थी कजाकिस्तान में हुई थी, आप इसमें ध्यान रखेंगे। और नेपाल से आप याद रख सकते हैं कि रिसेंटली एक इलेक्ट्रिसिटी को लेकर समझौता हुआ है, तो वो नेपाल से संबंधित है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो जापान से आप क्वाड फॉरेन मीटिंग को, फॉरेन मिनिस्टर की जो मीटिंग हुई थी टोक्यो में, वो आप ध्यान रख सकते हैं। एस जयशंकर जी ने वहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। मालदीव से आपको ध्यान रखना है इस चीज़ को कि सिविल सेवा अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए एक समझौता हुआ है। और आपको ध्यान रखना है एससीओ की जो मीटिंग हुई थी वो हुई थी कहाँ पर, कजाकिस्तान में, जिसमें बेसिकली बेलारूस को टेंथ मेंबर यहाँ पर ऐड कर लिया गया था किस चीज़ में, एससीओ में। और नेपाल से आप याद रख सकते हैं किस चीज़ को कि अभी इलेक्ट्रिसिटी को लेकर समझौता हुआ है, वो आपका नेपाल से रिलेटेड है। मालदीव की बात करें, राजधानी हो जाएगी माले, मुद्रा है यहाँ के मालदीवियन रुफिया, राष्ट्रपति है मोहम्मद म्यूजू और आधिकारिक भाषा है यहाँ पर दिवेही, तो ये आपस में ध्यान रखिएगा। फिर हाल ही में विश्व मच्छर दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो ये मना है 20 अगस्त को, दैट इज़ ऑप्शन ए, आपस में ध्यान रखिएगा। तो हर साल 20 अगस्त को विश्व मच्छर दिवस मनाया जाता है और यह अठारह सौ सत्तानवे में सर रोनाल्ड रोस द्वारा की गई खोज की याद में मनाया जाता है। विश्व मच्छर दिवस की बात करें 2024 की थीम, तो यह अधिक न्यायसंगत दुनिया के लिए मलेरिया के खिलाफ लड़ाई को तेज करना। और अठारह सौ सत्तानवे में सर रोनाल्ड रोस ने पाया कि मलेरिया परजीवी एनाफिलिस मच्छरों के द्वारा मनुष्य में फैलता है, तो ये भी आपको उसमें ध्यान रखना है। फिर एक किस राज्य की सरकार ने सरकारी स्कूल के बच्चों को पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री बाल पौष्टिक आहार योजना की शुरुआत की है? तो ये किस राज्य की सरकार ने की है, ये आपसे पूछा गया है। तो ये किसने की है? तो ये की है आपके हिमाचल प्रदेश ने, दैट इज़ ऑप्शन जो बी है वो आपको उसमें ध्यान रखना है।
तो देखिए 18 अगस्त को हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के द्वारा हमीरपुर में मुख्यमंत्री बाल पौष्टिक आहार योजना की शुरुआत यहाँ पर की गई है, जिसका उद्देश्य सरकारी स्कूल के बच्चों को पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराना है। योजना के तहत पंद्रह हज़ार एक सौ इक्यासी स्कूलों में नर्सरी से कक्षा आठ तक के बच्चों को सप्ताह में एक बार उबले अंडे या फिर आप कह सकते हैं कि फल दिए जाएंगे, जो मौजूदा मध्याह्न भोजन कार्यक्रम का पूरक होगा। इस पहल से मध्याह्न यानी कि जो मिड डे मील वाली योजना है उसके अंतर्गत आने वाले लगभग पाँच लाख चौंतीस हज़ार बच्चों को लाभ होगा और राज्य ने इस नए कार्यक्रम के लिए बारह पॉइंट सात पाँच करोड़ रुपए आवंटित यहाँ पर किए हैं। राजधानी की बात करें हिमाचल प्रदेश की तो कौन सी, तो यह शिमला जो कि ग्रीष्मकालीन राजधानी है। धर्मशाला की बात करें तो ये इसकी शीतकालीन राजधानी है। मुख्यमंत्री कौन है, तो वह सुखविंदर सिंह सुक्खू और राज्यपाल कौन है, तो यह शिव प्रताप शुक्ला। तो ये आपस में ध्यान रखिएगा। अदर ऑप्शन को रिलेट अगर हम करें तो देखिए बिहार से आप रिलेट कर सकते हैं, कल ही हमने पढ़ा है किस चीज़ को कि मंदिरों, मठों और ट्रस्ट के रजिस्ट्रेशन के लिए अनिवार्य किस राज्य सरकार ने किया है, रजिस्ट्रेशन किसने अनिवार्य किया है, तो ये बिहार ने किया है। उत्तर प्रदेश से आप रिलेट कर सकते हैं किस चीज़ को, तो मुख्यमंत्री युवा उद्यम विकास योजना ये शुरुआत की है किसने, उत्तर प्रदेश ने। और बात करें मध्य प्रदेश की तो रिसेंटली सैनिटरी नैपकिन्स के लिए गर्ल्स स्टूडेंट को कैश प्रोवाइड कराने वाला फर्स्ट स्टेट कौन सा बना है, तो ये बना है आपका मध्य प्रदेश। तो ये सभी आपको उसमें ध्यान रखना है। फिर है शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का दर्जा प्राप्त करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा ये कौन सा बना है, तो ये बना है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, दैट इज़ ऑप्शन ए, आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करें तो एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के मान्यता कार्यक्रम के तहत ये दर्जा उसको प्राप्त हुआ है। और दिल्ली में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का संचालन ये जीएमआर समूह के नेतृत्व वाली एक DIAL के द्वारा किया जाता है। और हवाई अड्डे का प्रारंभिक लक्ष्य 2030 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करना था। कई उपायों के माध्यम से लक्ष्य को निर्धारित समय से पहले ही प्राप्त कर लिया गया है। और नई दिल्ली हवाई अड्डे ने 2024 में स्तर पाँच शून्य शुद्ध शून्य उत्सर्जन मान्यता प्राप्त कर ली है, जो कि कुल पाँच में से उच्चतम मान्यता स्तर पाँच ही है। ठीक है, तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। तो फर्स्ट एयरपोर्ट कौन सा बना है, तो ये बना है आपका इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। फिर है आपका अगला क्वेश्चन, 20 अगस्त 2024 को भारत और किस देश के सॉरी भारत और जापान के बीच में दो प्लस दो जो मंत्री स्तरीय वार्ता है वो कहाँ पर आयोजित की गई है, तो ध्यान रखना ये कहाँ पर हुई है, तो ये हुई है आपकी कहाँ पर, तो याद रखना ये हुई है नई दिल्ली में, दैट इज़ ऑप्शन जो बी है वो आपस में ध्यान रखिएगा। तो देखिए भारत और जापान के बीच में दो प्लस दो मंत्री स्तरीय वार्ता ये 20 अगस्त 2024 को नई दिल्ली में हुई है। और इस बैठक में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर अपनी जापानी रक्षा मंत्री कियारा मिनोरू और विदेश मंत्री के साथ में शामिल हुए हैं।
और इसका बेसिकली पर्पस क्या था, रक्षा मंत्री और उनके जापानी समकक्ष के बीच में द्विपक्षीय बैठक यहाँ पर हुई है और काफ़ी सारे मुद्दों पर यहाँ पे बात की है, जिससे कि भारत और जापान के बीच में वैश्विक रणनीतिक और वैश्विक साझेदारी यहाँ पर साझा हो सके। तो ये आपको उसमें ध्यान रखना है। तो ये था आपका आज का करंट अफेयर। अब हम कर लेते हैं कुछ स्टैटिक पोर्शन को रिविजन। तो देखिए आज हम डिस्कस करें किस चीज़ को, राष्ट्रीय आंदोलन की महत्वपूर्ण घटना। देखिए 1920 तक ये मामले कल डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद की बात करें तो 1922 में आप देख सकते हैं चौरी चौरा कांड हुआ था। 1927 में बात करें तो साइमन कमीशन की नियुक्ति 28 में भारत आ चुका था। उन्नीस सौ उनतीस में भगत सिंह द्वारा केंद्रीय असेंबली में बम विस्फोट हुआ था। उन्नीस सौ उनतीस में फिर से कांग्रेस के द्वारा पूर्ण स्वतंत्रता की मांग यहाँ पर की गई थी। लाहौर सेशन हुआ था। 1930 में आपके क्या हुआ था, सविनय अवज्ञा आंदोलन, साथ ही में प्रथम गोलमेज सम्मेलन भी हुआ था। इकतीस में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन और बत्तीस में आपका हुआ था तृतीय गोलमेज सम्मेलन। 1932 में सांप्रदायिक निर्वाचक प्रणाली की घोषणा की गई थी। 1932 में पूना पैक्ट हुआ था और 1942 में हुआ था फिर भारत छोड़ो आंदोलन। तो ये आपको उसमें ध्यान रखना है। कल आप मैम ने आपसे पूछा था कि हाल ही में भारत में कितने नए रामसर साइट्स की घोषणा की गई है, तो आपने बताया था इसका सही आंसर है तीन। दो है आपका तमिलनाडु से और एक है आपका कहाँ से, मध्य प्रदेश से। और आज का क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किसे ग्लोबल पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित किया है, तो इसका आंसर आपने मुझे कमेंट करके बताना है। इसके अलावा हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर आपको डेली क्विज साथ ही में करंट अफेयर की पीडीएफ आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। Instagram पर आप फॉलो कर सकते हैं, डेली आपको वन लाइन में करंट अफेयर यहाँ पे अवेलेबल होती है, तो इसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। तो आज के इतने ही, thank you so much, have a good day, wish you all the very best.